नमस्कार, आप सबका हार्दिक अभिनंदन करते हैं। अब चर्चा करते हैं राशिफल, शिक्षा, कार्य क्षेत्र, आर्थिक, सामाजिक, वैवाहिक, हर क्षेत्र की जानकारी राशिफल में मिलेगी। देखते रहिए अपना चैनल एस्ट्रोलॉजर सक्सेस। बारहों राशि राशिफल। राशि कार्य क्षेत्र से लाभ होगा, पर कार्य क्षेत्र में आपका प्रभाव भी रहेगा। व्यापार में वृद्धि होगी, व्यापार का विस्तार होगा, स्वास्थ्य न्यूनतम रहेगा, आर्थिक स्थिति अच्छी रहेगी। परिवार किसी से धन उधार ना दे, नहीं तो फंस सकता है। जीवन साथी से सहयोग रहेगा। राशि कार्य क्षेत्र में आपका प्रभाव रहेगा, व्यापार में अधिक परिश्रम करना होगा, पर वाद विवाद हो सकता है, स्वास्थ्य में सुधार होगा, आर्थिक स्थिति अच्छी रहेगी, माता का स्वास्थ्य न्यूनतम रहेगा, पिता सहयोग करेंगे, संतान से वाद विवाद हो सकता है। जीवन साथी के साथ धार्मिक यात्रा जाए। राशि कार्य क्षेत्र से अच्छा समय है, व्यापार से लाभ होगा, पर वाद विवाद हो सकता है, आर्थिक स्थिति अच्छी रहेगी, धन और लाभ अच्छा रहेगा, स्वास्थ्य न्यूनतम रहेगा, घर का वातावरण अशांत रहेगा, पारिवारिक रिश्तों से वाद विवाद हो सकता है, जीवन साथी से लाभ। राशि कार्य क्षेत्र का अच्छा समय है, कार्य क्षेत्र सीनियर वर्कर लोग सहयोग करेंगे, व्यापार का अच्छा समय है, व्यापार से धन आएगा, स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, आर्थिक स्थिति अच्छी रहेगी। आज आपको बीमारी बीमा पॉलिसी खरीद सकते हैं, फिजूल खर्ची कम करें, जीवन साथी के साथ धार्मिक यात्रा जाएं। कार्य क्षेत्र का मध्यम समय है, कार्य क्षेत्र में वाद विवाद होने से बचें। व्यापार से काम धंधा से पैसा आने वाला का अच्छा समय है। आर्थिक स्थिति न्यूनतम है, धन और लाभ के लिए वाद विवाद हो सकता है, स्वास्थ्य मध्यम रहेगा, बॉस और माता पिता से वाद विवाद हो सकता है, जीवन साथी का स्वास्थ्य। राशि कार्य क्षेत्र में परिश्रम करना होगा, कार्य क्षेत्र का न्यूनतम समय है, व्यापार में षड्यंत्र हो सकता है पर लाभ भी होगा, आर्थिक स्थिति अच्छी रहेगी, लाभ भाव धन भाव बना रहेगा, स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, अपने आप से अलगाव महसूस हो रहा होगा, हर परिवार से मन दुखी होगा, जीवन साथी से कष्ट भी मिले। नमस्कार तुला राशि कार्य क्षेत्र में मन नहीं लगेगा, अलगाव सा महसूस होगा, व्यापार का अच्छा समय है, व्यापार में वृद्धि होगी पर कभी कभी ब्रेक लग सकता है, आर्थिक स्थिति अच्छी रहेगी, धन भाव लाभ भाव अच्छा है, स्वास्थ्य न्यूनतम रहेगा, पिता खर्चा अधिक करेंगे, उनका स्वास्थ्य खराब हो सकता है, संतान सहयोग करेगा, जीवन साथी वैवाहिक जीवन ठीक ठाक। राशि कार्य क्षेत्र में आपका प्रभाव रहेगा, व्यापार विदेशी वस्तु करने वाले का अच्छा समय है, आर्थिक स्थिति अच्छी रहेगी, स्वास्थ्य रहने के लिए व्यायाम करें, माता पिता से वाद विवाद हो सकता है, वैवाहिक जीवन अच्छा चलाने के लिए काम धंधा पर ध्यान दें। धन्यवाद। क्षेत्र में मन नहीं लगेगा पर व्यापार से धन आएगा, व्यापार में वृद्धि होगी, आर्थिक स्थिति अच्छी रहेगी, स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, परिवार माँ और संतान से अच्छा संबंध होगा, पिता से धन आएगा, संतान से लाभ होगा, जीवन साथी पारिवारिक होगा। राशि कार्य क्षेत्र के काम से बाहर जा सकते हैं, व्यापार का अच्छा समय है, व्यापार से धन आएगा, आर्थिक स्थिति अच्छी रहेगी, आय का भिन्न भिन्न स्रोत खुलेंगे, स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, माता से लाभ होगा, जीवन साथी से धन आएगा। कार्य क्षेत्र में मन बसा है, कार्य क्षेत्र में परिश्रम करने पर उचित फल न मिलने से वाद विवाद का रूप ले सकता है। व्यापार का अच्छा समय है, व्यापार में वृद्धि होगी, स्वास्थ्य पर ध्यान देना होगा, आर्थिक स्थिति अच्छी रहेगी, परिवार माता पिता धार्मिक यात्रा जाएंगे, संतान का स्वास्थ्य खराब रहेगा, मामा या छोटा भाई बहन से वाद विवाद हो सकता है।
जीवन साथी सरकारी जॉब करने वाली होगी या स्वाभिमान या बहुत काम कर। शिकार क्षेत्र से धन आएगा, व्यापार से लाभ होगा पर ब्रेक आ सकता है। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, माता से लाभ होगा, संतान पारिवारिक होगा, जीवन साथी से लाभ होगा। धन्यवाद।